नेखना होगा कि आखिर किसके लिए जनता के दिल में प्यार है निलाप शुकला हमारे साथ है कॉंगरिस की प्रवक्ता इस पर आज हम चर्चा करेंगे अमरवाड़ा को लेकर थोड़ी देर में शिवम शुकला हमारे साथ जुड़ेंगे बीजेपी के प्रवक्ता और पौरानेक हमारे साथ वरिष्ट पत्रकार की तौर पर जुडेंगे, राजेश हमारे साथ लगतार जुडे हुए है, लेकिन सबसे पहले तो निलाब जी अभी पहले राउंड की ही काउंटिंग हुई है, और लेकिन कमलेश शाह बढ़त बराते हुए नजर आ रहे, क्या कहना चाहेंगे आप उसकी वज़े में बतायता हूँ आपको, तो मत्रदान भी 10% कम हुआ है, उसकी वज़े है कि जनता में आक्रोश है, कमलेश शाह जी को लेकर, दौरतमान भागती इंता पार्टी की सरकार को लेकर, छे मेने जो जूटे बड़े-बड़े वादे इन्होंने किये थे, बातों जूटे बातों है, युवा ठगा है, महिलाए ठगा है, चाते ठगा है, सब को लाए, किस तरह हमें ध्रमित करके, जूटे वादे करके, ठोते वादे करके, जनता को ठगा गया है, इच्छे मेने सरकार के सामने आ गईगी, जनता इसका जवाब देगी जी ठीक है शीवम शुकला भी साथ जुल गए है मैं एक कॉमेंट उनसे भी ले लेती हूँ दुबारा आपके पास आऊंगी शीवम शुकला अभी मौजुदा समय में पहले राउंड की काउंटिंग हो गई है और कमलेश शा बढ़ात-बढ़ाते हुए नजर आ रहा ही है इस पर सबसे पहले आपका क्या कॉमेंट? विकासवादी, रास्टवादी, राजनीती पर अपना विश्वास जताया है और सुभाविक तोर पर हम पूरी तरीके से इस छेतर को न सिर्फ जीतेंगे बलकि जीत का जो मार्जीन होगा वो अपने आपने रिकॉर्ड बनाने जा रहा है। लगातार उस प्रत्याशी के नामांकन तक में नहीं पहुचे। यह चीजे उस छेतर की स्वाविवानी जनता ने बहुत अच्छे तरीके से नहीं थी। लगातार निलाब जी आप यह कह रहे थे कि वोट परसंटेज कम है तो इसका फाइदा कॉंग्रेस को मिलेगा। एक मारजिन क्या आप लोगों ने सोच रखा है कि इतना मारजिन से आप जीतेंगे या फिर आपको लगता है कि इतना तो डिफरेंस होगा ही। देखिए में कोई हवाई आख़ल है भारतियनता पार्टी निताव तरह नहीं बता था में बहुमत के साथ अच्छा खासा तो बहुमत क्या होगे ना चाहिए भारी मतों के साथ हम महांते विजय श्री हमको जनता मात देगी। सब हवा निकल गई। आप देखिए टाइम साथ इंडिया की बड़ागबार है। उसकी रिपोर्ट है कांग्रेस का रिपोर्ट नहीं में इस परस्ट करदू मेरे भाजपा कि मित्र गोवर्ना करेंगे कांग्रेस वाले वतानी कहां से ले आते हैं। किसानों से जोली जोजना है। महिलाओं से जोली जोजना है। वर्दों से जोड़ी योजना है, युवाँ से जोड़ी योजना है, मेटरो ट्रेन की योजना है, तमाम ऐसी योजना है, बंद होने की कगार परें वजें कि भार्टी की सरकारे पास पेसा नहीं है। जानकारी हो, तो अगर आप ऐसा कह रहें, तो शिवम जी क्या ये सही है, कि जो वादे किये गए वो पूरा नहीं किया गया, और जिस रिपोर्ट का हवाला दे रहें, आप उससे कितना इक्तिफाक रखते हैं। कि होने वजे से कोई योजना बंद की हो, प्रदेश के विकास कारी में कोई अवरो धुत्पन होने दिया हो, मध्य प्रदेश में, वर्तमान में जब सरकार बनाने से पूर्व, हमने तो 56 संकल पत्र में अपनी जो संकल्प हैं, वो प्रदेश की जनता के संकल्प मुदी जी की गैरेंटी के रूप में रखे थे, उनमें से लगबग 200 पर हमें काम तुरू कर दिया, 56 के आसपास अमें क कॉले सुरू करने का एक महत्वा कांची यह भियान सुरू किया है, पूर्व कि हमारी सरकार के बारे में यह लोग लगातार ब्रह्म पहलाते थे, लाडली बहना युद्व, हमारे साथ हैं, आपकी जगा, संदीप पौराने जी वरिष्ट पत्रकार हैं, काफी अनुभव है मदरप्रदेश के राजनीती को अच्छे से समझते आए हैं, संदीप जी आपसे पूछना चाहूंगी, कि इस बार आपको क्या लग रहा है कि अमरवाडा का ट्रेंड क्या है, भले ही पार्टी बदल गई, लेकिन क्या चेहरा जनता वही चुनेगी, या फिर जनता एक्टि की जो मदगर ना हुई है, फर्स्ट राउंड की, वो नतीजे हमारे सामने आए, इसे रुजान मानेगे, क्योंकि इतनी बड़ी भी लीड नहीं है, जिसे कबर ना किया जा सकते हैं, और ये भी संभावना की लीड बड़ी सकती है, तो ये आने वाले समय में तैह होगा, ले लोगसभा चुनाओ के बाद ये पहला चुनाओ है, दूसरी तरफ चिनवाडा को कमलनाथ का गढ़ माना जाता है, लोगसभा में उनके पुत्र को हार का सामना करना पड़ा, अमरवाडा में भी कॉंग्रिस काफी पिछडी थी लोगसभा में, विधान सभा के लगातार ती चुनाओ कमले साह जीतते आ रहे हैं, अब ये चुनाओ कमले साह धीरेंशाह का नहीं है, ये चुनाओ पूरी तरह कमलनाथ बनाम, मोहन यादो सरकारों बीजेपी का है, क्योंकि ये राजनेतिक तोर पर जो ये माना जा रहा है, कि ये एक ऐसा बैटल है, या ऐसा में क्या होगा, ये तै हो जाएगा, क्या अमरवारा का चुनाओ भी कॉंग्रेस हार जाएगी, और अगर कॉंग्रेस ये चुनाओ हारती है, तो क्या नाथ परिवार की राजनेतिक हैसियत क्या बचेगी, इस से जोड़ा एक सवाल में अपने रिपोर्टर से करूँगी, र यहां पर कितना लोग समझते हैं इस फैक्टर को और कमलनाथ क्या ग्राउंड जीरो पर नजर आए, क्योंकि जैसे जीतू पटवारी को पार्टी का ध्यक्ष बनाया, तो फील्ड पर थोड़ा कम नजर आ रहे थे कमलनाथ, राजिश आप तक अवाज आ रही है, राजिश 75 क्रॉस हो गई हो, उससे हम उतनी अपेक्षा करें कि युवा नेता की तरह वो सक्री हों तो वो नहीं दिखें, उनके पुत्र भी उतनी नहीं, लास्ट के 3-4 दिन लोगों ने सक्रीता दिखाई, और खुल मिला करके इस चुनाओं को अगर आप देखें, तो BJP ने पूरी ताकत जहुक दी, चाहे प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा हो, चाहे मुख्य मंतरी मोहन यादा हो हैं, राज सरकार के मंतरियों, पूरी ताकत उन्होंने अमरवाडा पे लगा दी थी, क्या कॉंग्रेस में ऐसी ताकत नजर आई, उमंग सिंगार निता प्रित्पक्ष क एक दो दोरे हुए, जीतु मटवारी कुछ गए, कमलनाथ के गिनिती के दोरे हुए, नकुलनाथ के गिनती के दोरे हुए, क्या दिगविजे सिंग वहां गए, तो मुझे लगता है कि कॉंग्रेस में अब भी विख्राव है, और वो चीज अमरवाडा के चुनाव में देखें ये चुनाव, आपने कहा अमका बनलाज जी का और मोहन सिक सिंग सरकार जी कैसा नहीं है, ये चुनाव है, जनता वरसिस भारती जनता पार्टेक की सरकार जो जूटे थोते हिवादे करके चुनाव सकता में आई हैं उप बादों के आप पोल खुल देए, ये चुन लालज के लिए पत को छोड़ देते हैं, जनता के बत का फ़मान कर देते हैं, दूसरी पार्टी जोईन कर लेते हैं, तो निश्री लुपसरे इसका जवाब देगे, पुरे माहोल कांगरेस के पक्ष में, तो देखिया, आप रही स्प्रेणा माएंगे, सुप चनाओ की बात म होने वाले हैं, सब में पुरा महोल कांगरेस के पक्ष में, तो कि ये सरकार की कुछे मेने में पोल बुल देगे हैं, क्या वाकरी में जो कमलेश शाह हैं, उनको आगे आप देखेंगे कि हाँ, धीरे धीरे वाब आगे बढ़ते हैं, उस तरह का पफॉर्मेंस इस्ते एक्त हैं, हम ग्राउंड रिपर्ट आपको बता रहे हैं चीज़ें, जनता हैं, बहुत आकरोज हैं इस चीज़ को लेका, सरकार को लेका, चीक निला जी में, शिवम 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 जी से एक सवाल लेना चाओंगी, शिवम जी क्या ये लड़ाई जैसा की अभी संदीब जी बता हुए, तो वोट परसंटेज भी कम थे? आज से आपके पास आओंगे एक बड़ी ख़बर आ रही है, जिस चीएम विश्व देव साही अपनी कैबरिट के साथ आप